शुरुआत आपने किया था गाँव में जो सोहर या गाली वगैरह या जो भी हमारे गाँव देहाती परंपरा में जो गीत होते हैं उन तमाम गीतों को लेके, लेकिन आजकल आपने वो पैटर्न को चेंज कर दिया है, इसके पीछे का कारण
गा रहे हैं। अब डायरेक्ट कोई अगला बिना बताए बिना पूछे डायरेक्ट मंच पे चढ़ जाता है पूरे अपने टीम के साथ और उनके एक एंकर जो हमारी बहन के हाथ से माइक उस दिन अगर हम गुस्से में थी थोड़ा भी जो भी था बस उनकी एंकर का जो रिएक्शन था वो बहुत गलत था। ऊपर से वो ड्रिंक करके मंच पे चढ़ना ये तो सबसे गलत चीज़। और जैसे हाँ जैसे मैं आपको समझती हूँ वैसे आपको भी हमें समझना होगा तभी मैं शादी करूँगी।
तभी हम शादी करेंगे।
और समय के साथ सब कुछ बदलता है और समय के साथ बदलना भी ज़रूरी।
कहीं तुम भूल तो नहीं जाओगी। इस वक्त आप लोग को हम मिलवाने जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छी गायिका है हेमा पांडे। लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और आप देखे ही हैं अपनी अच्छी गायकी से जानी जाती है, चूँकि धरातल और मिट्टी से जुड़ी हुई गायकी करती है। कैसी हैं आप हेमा जी?
आ, हम बिल्कुल बढ़िया हैं और समृद्धि न्यूज़ वाले सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम है। और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही सपोर्ट मिल रहा है आप लोगों का और ऐसे ही प्यार आशीर्वाद मिले।
हम्म। अच्छा हेमा जी, जानना चाहेंगे चूँकि लगातार कहीं ना कहीं आपका प्रोग्राम लगातार चल ही रहा है, यदि हम बात करें तो शुरुआत आपने किया था गाँव में जो सोहर या गाली वगैरह या जो भी हमारे गाँव देहाती परंपरा में जो गीत होते हैं उन तमाम गीतों को लेके, लेकिन आजकल आपने वो पैटर्न को चेंज कर दिया है, इसके पीछे का कारण क्या है?
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, पैटर्न वही है सब कुछ वही है। थोड़ा सा होता है ना पब्लिक थोड़ी सी डिमांड करने लगती है कि ये गाइए वो गाइए, लेकिन हम बोलते हैं भैया हम अश्लील तो गा नहीं सकते हैं और ना हमारा कभी ऐसा है।
हम्म।
जो मैं पारंपरिक से जुड़ी हूँ, जो हमारी संस्कृति है, हम उसी को लेके चले और फ़िलहाल मैं वही लेके चलती हूँ। कितने कमेंट्स में देखती हूँ कि हेमा पांडे एक ही गाना को गा रही हैं, एक ही ये गा रही, तो भैया कितने हम चेंज करेंगे, जो हमारा पारंपरिक गीत है वही ना हम लेके चलेंगे। हाँ।
अच्छा, कहीं ना कहीं हेमा पांडे उस पारंपरिक गीत से ही जानी जाती है, आज भी जानी जाती है। या यदि हम बात करें बिहार में ही नहीं, आप उत्तर प्रदेश में या और भी तमाम जगहों पे आप जाती हैं तो हेमा पांडे को इसीलिए बुलाया जाता है कि हेमा पांडे वो वो लोक गायिका है, वो जो हमारे गाँव से जुड़ी हुई जो जो गाँव के जो गीत है धीरे धीरे विलुप्त होते जा रहे हैं, आपके माध्यम से लोगों के बीच परोसे जा रहे हैं, जिससे लोगों में वो चीज़ फिर से याद आ रहा है, वो माताएँ बहनें फिर से याद कर रही है और फिर हर जगह इस तरह के गीत सुनने को मिल रहे हैं, मिलने लगे। नहीं तो पहले तो फिल्मी धुन पर गीत बना बना के लोग गाया करते थे। ऐसा आपको नहीं लगता है कि कहीं कहीं कार्यक्रम के चलते विषयांतर आप हो रही हैं?
अ, क्या कहीं कहीं कार्यक्रम पे?
कहीं कहीं कार्यक्रम हो रहा है लोगों के डिमांड के अनुसार आप उस गायकी को छोड़ के दूसरी गायकी पे आ जाती हैं। लोग कहता है कि नहीं थोड़ा सा दूसरा हो तो आप पैटर्न चेंज कर देती हैं, ऐसा हो रहा है।
नहीं, पैटर्न चेंज हम नहीं करते हैं, हम वही गाते हैं और जब भी जाते हैं तो सबसे पहले डिमांड वो जागरण हो, कहीं भी जाते हैं सबसे पहले बोला जाता है कि हेमा जी आप मंगल गीत ही गाइए। हाँ, तो पैटर्न हम चेंज नहीं करते, लेकिन वहाँ माहौल देखते हैं पब्लिक का, सब जितने लोग वहाँ रहते हैं, कोई कोई बोलते भी हैं कि आप ये गाइए, आप वो गाइए। हम डायरेक्ट बोलते कि नहीं भैया हम ये नहीं गा सकते, हमारा जो आप लोग सुनते हैं और जिस चीज़ से हमें प्यार मिला है, जिस चीज़ से हमारी पहचान मिली है, हम वही आपको सुनाएँगे। आपको सुनना है तो ठीक है, नहीं सुनना है तो फिर इसमें मेरी
अच्छा हे, हेमा हेमा पांडे काफ़ी शालीनता के लिए जानी जाती है, लेकिन एक कार्यक्रम के दौरान आप हेमा पांडे को काफ़ी उग्र तेवर में, उग्र रूप में देखा गया था। टुनटुन यादव पर काफ़ी बरस गई थी, क्या मामला हुआ था?
हाँ देखिए, मैं इस पे तो ज़्यादा बात नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन बात ये था कि वहाँ पे शालीनता सब कुछ सही है। अब डायरेक्ट मंच पे हमें, अब एक कलाकार जब हम गा रहे हैं, अब डायरेक्ट कोई अगला बिना बताए बिना पूछे डायरेक्ट मंच पे चढ़ जाता है पूरी अपने टीम के साथ, और उनके एक एंकर जो हमारी बहन के हाथ से माइक छीनते हैं।
माइक छीन लेते हैं।
हाँ, तो ये चीज़ें मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ।
मन मांगे नहीं, छीन लिए माइक।
और जी, और मैं यही चाहती हूँ कि शालीनता पूर्वक अगर वो हमसे मंच मांगते हैं, हम उनको मंच दे देते। वो मंच हमारा था, वो टीम हमारी थी, और डायरेक्ट मुझे वो पता भी नहीं था कि वो वहाँ आ रहा है। अगर वो वहाँ आते तो मैं मंच देने नहीं जाती। हाँ, लेकिन हमें बाद में पता चला कि वो लोग वहाँ आ रहे हैं। तो जैसे कि वो मंच पर भी आए तब भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। जो उनके एंकर माइक छीने, ये चीज़ें बहुत ख़राब लगा मेरी बहन से कि इस तरीके से बिहेव नहीं करना चाहिए था।
बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए, कलाकार का सम्मान होना चाहिए।
हाँ।
वो पूरा मंच पे जो भी सजिंदा वगैरह तमाम टीम आपकी थी,
आ, क्या बोले?
जो बजा रहे थे वो सब आपके टीम के थे।
हाँ हाँ हाँ, ये बिल्कुल पूरे हमारी टीम थी। तो फिर हम देखे कि जब हमारी बहन के साथ में माइक छीना गया तो एक कलाकार की मतलब अब वो भी गाते हैं, हम भी गाते हैं, हम भी कलाकार हैं, वो भी कलाकार हैं, लेकिन हम अब ज़्यादा नहीं बोलना चाहते इस मैटर पे, थोड़ा ही ये रखना चाहते हैं कि आप जानते ही हैं कि कितने लोग क्या क्या बोलते रहते हैं। तो बस यही चाहते हैं कि कहीं भी रहिए भैया, आप लोग अपने कलाकार, अपनी टीम जो भी है जैसा भी, सबको सपोर्ट करिए।
हालाँकि हालाँकि लोग कह रहा है कि लोग कह रहा है कि हेमा पांडे क्रोध में इतना लाल हो गई थी कि गाना भी उसी तेवर में गा रही थी कि गाना चुरौला से गायक ना कहब चोरवे कहब ए बबुआ, इस तरह का भी शायद आपने कोई गीत गाया था।
हाँ, वो मैं गाई थी क्योंकि
और सब लोग कह रहा है कि टुनटुन यादव को चोरवा कह के भी संबोधित कर दी और काफ़ी क्रोध में थी, इस तरह का कुछ
नहीं नहीं, अब देखिए दूसरे पब्लिक है, दिमाग है उनका, उनका मेंटलिटी है, वो क्या सोच रहे क्या नहीं सोच रहे, हम तो क्लियर नहीं कर सकते हैं, हैं।
पब्लिक है।
और वहाँ पे बहुत सारी बातें भी बोली गई जातिवाद को लेके, ये लेके वो लेके, लेकिन ऐसा नहीं है भैया, हम जो है हमारा एक ही जात है, कलाकार हैं हम। हमारा लिए कोई जातिवाद नहीं है और जो आप लोग सोच रहे होंगे ये सब चीज़ें माइंड से निकाल दीजिएगा। अगर हमें कलाकार की तो पहली बार कोई जात नहीं होता है, ठीक है। हाँ तो मैं बस यही जात बोलना चाहूँगी कि उस दिन अगर हम गुस्से में थी, थोड़ा भी जो भी था, बस उनकी एंकर का जो रिएक्शन था वो बहुत गलत था। ऊपर से वो ड्रिंक करके मंच पे चढ़ना, ये तो सबसे गलत चीज़ें हैं।
कौन कौन ड्रिंक किया था?
जो उनके एंकर थे वो लोग ड्रिंक करके मंच पे चढ़े थे और ये सब चीज़ें हमें, हम आज तक प्रोग्राम किए हैं, कहीं भी मंच पे ये चीज़ें नहीं हुई थी।
हम्म। यानी बिहार में तो शराब बंद है, फिर भी दारू पी के चढ़ गए थे।
अब अब हमें क्या पता कहीं से भी इंसान हाँ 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 बिल्कुल आभास हुआ।
आपको आभास हुआ कि ये ड्रिंक किया है?
और मैं ये चाहती हूँ कि ऐसे, और पहली बात कि एंकरिंग करना है भाई तो सभ्यता में, सभ्य में करके तुरंत जाके एक कलाकार के हाथ से माइक छीन के नहीं भाई, हमारी अलग संस्कृति, हमारी अलग पहचान है। हेमा पांडे का अलग पहचान है, उनकी अलग पहचान है, हमारी अलग पहचान है। तो बस मैं यही चाहती हूँ कि ऐसे ही सपोर्ट वपोर्ट प्यार बनैले रखा लोग, लेकिन जातिवाद से हमरा के मत जोड़ा लोग। हम जातिवाद से बिल्कुल अलग बानी और हम सब, क्योंकि हमारे जो गाने हैं, हमारी जो संस्कृति है, सब लोग सुनते हैं भाई, सब लोग सुनते हैं। तो बस मैं यही चाहूँगी कि इसी तरीके से प्यार आशीर्वाद बनाए रखें।
अच्छा हेमा पांडे जी, कहीं ना कहीं लोग आपको जिस मिठास के लिए, जिस मधुरता के लिए जाना जाए, आपको लोग जानते हैं, जिस चीज़ जिस चीज़ के लिए आप जानी जाती हैं, इस वक्त तमाम दर्शक आपको देख रहे हैं, हम चाहेंगे कि थोड़ा सा उस मिठास को फिर से एक गीत के रूप में। जी।
हाँ हाँ हमारे यहाँ जो पारंपरिक में जब दुल्हन आती हैं घर से, अपने मायके से जब आती हैं, तो दुआरी पर जब मतलब उतारते हैं उसको दुल्हन को,
आप भोजपुरी बोलिए, चूँकि भोजपुरी अच्छा लगता है। हाँ।
<laughs> डोली से जब उतारल जाला तो गावल जाला ओमे कि एज के शेरवनिया पेन्ही के आ भैया हमारे अइले हो, आ काहे के समधिनिया खेलड़ी, आ काहे के समधिनिया खेलड़ी, बेटी जनमवली हो, आ बेटी जनमवली पति पलवो ना कैली हो, आ काहे के समधिनिया खेलड़ी लूर ना सिखवली हो।
हाँ।
गला तनी खराब बा लगातार प्रोग्राम की वजह से।
फिर भी लोग समझ रहे हैं आपके भाव को और कहीं ना कहीं आपके भाव लोगों के दिल में बसे हैं, तब जाके हेमा पांडे हर जगह बुलाई जाती हैं, हर जगह हेमा पांडे को सुने जाते हैं। अच्छा, हम जानना चाहेंगे इस समय कोई गीत आप वगैरह एल्बम वगैरह निकाल रहे हैं कि नहीं? चूँकि हाँ।
हाँ हाँ एल्बम है मुंबई में रिकॉर्डिंग है हमारी, तीन तारीख की हमारी फ़्लाइट भी है पटना से मुंबई की, और बहुत ही अच्छा सॉन्ग आ रहा है जो वो हर जगह बज सकता है, शादी ब्याह से लेके पूजा पाठ हर जगह पे।
हम्म। हम्म।
बहुत
इसके पहले कोई गीत आपका बजा है कि नहीं?
हाँ बहुत सारा बजा था।
हम्म।
हमारा कमर में सड़िया, फिर तोहरे के कनिया बनैती धनिया, ये गाना हमारा, हाँ ये हमारा ही गाना।
ये आपका गीत है? कैसे है थोड़ा सा हम चाहेंगे दर्शकों।
ये तो लगातार ये गीत काफ़ी वायरल हुआ था, बहुत सारे लोग इस तरह के पैटर्न पे अलग अलग धुन भी बनाए हुए थे। तो सबसे पहले आप गई थी या कोई और गाया था?
हाँ हाँ। ये हमारा ही गाना था, सबसे पहले हम ही गाए थे।
हम्म।
और तब
कैसे कैसे है, थोड़ा सा हम चाहेंगे गीत थोड़ा सा ये।
कि तोहरे के कन्या बनैते धनिया हो, कि तोहरे के दुल्हा बनैते मजनुआ हो, आ रही जे जतिया मार ए बाबू, आ रही जे जतिया मार ए बाबू। लड़की का लाइन था कि भैया से अपना तिलक चढ़वैती हो, आ तब होई जईती तो हार ए बाबू।
क्या बात है, तो ये सबसे पहले आप ही गई थी, उसके बाद बहुत सारे लोग गाना स्टार्ट कर दिया।
जी। हाँ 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 हाँ, बहुत सारे लोग गाए थे।
हम्म। और कौन कौन सा गीत जो आपका बढ़िया बजा हो इधर? ये तो आपका काफ़ी बजा है, ये गीत तो काफ़ी सुनने को मिला है।
हाँ, अभी तो
इस पैटर्न पे बहुत सारे लोग गा दिए हैं, बहुत सारे लोग हमको जहाँ तक लगता है।
फिर हम ये भी गाए थे कि ये प्रोग्राम में गाए थे कि गाय के गोबर अंगना लिपायो रघु नंदन हरे, मोतिया नहीं अंजूरी भा रायो सुना हो रघु नंदन हरे। ये भी काफ़ी ज़्यादा बजा था और अभी चल ही रहा है।
हाँ, ये तो बजा है, हालांकि ये तो पारंपरिक गीत है।
हाँ हाँ, अभी चल ही रहा है।
पारंपरिक गीत से तमाम दिग्गज दिग्गज कलाकारों को जिस तरह आपने धूल चटाने का काम किया है, कहीं ना कहीं चूँकि जहाँ तक देखा जा रहा है लोग समझ रहे हैं कि अश्लीलता परोस के ही हम हिट हो सकते हैं या फिर गलत गीत गा के ही हम हिट हो सकते हैं।
जी।
वैसे स्थिति में हेमा पांडे पारंपरिक गीतों को लेकर सामने आती है और एकाएक अपना पताका जो है शीर्ष लेवल पर फहरा देती है। ऐसा लगता है कि नहीं, और काफ़ी सभ्य समाज में लोग आपको पूछते भी हैं, बुलाते भी हैं कि नहीं हेमा को बुलाया जाए, हेमा पांडे अच्छी गायिका है, पूरे परिवार के साथ बैठ के लोग शान से। तो आपको कभी ऐसा लगा था कि नहीं कि पारंपरिक गीत से भी मैं इन लोगों को टक्कर दे सकती हूँ?
नहीं, ऐसा मेरे को कोई उम्मीद नहीं था कि हमारी पारंपरिक गीत मतलब बजेगा। और ये मैं किसी कलाकार से टक्कर वाली बात है जो आप बोले, ये टक्कर वक्कर की नहीं, आ, उतना मुझे बस जो है मैं मम्मी से सुन के गाती हूँ, उतना सुर ताल का नॉलेज नहीं है हमें। जो है सच बोलना है भाई, क्योंकि कहीं भी एक कलाकार कलाकार के अंदर कभी एक जो होता है ना, झूठ बोलना नहीं चाहिए। और मैं जो है अपनी माता जी से सीखी हूँ, मौसी से सीखी हूँ, नानी से सीखी हूँ, बुआ लोग से सीखी हूँ, तो वही सुन के बस गाती हूँ। और रही बात कलाकारों की, तो सब अपने आप में बहुत अच्छे हैं, सब अपने आप में बहुत अच्छे हैं। बस जो है अश्लीलता को लेके ना चलें और जातिवाद ना करें, क्योंकि कलाकार का कोई जाति नहीं होता। जैसे कि हम हैं हेमा पांडे, अब हेमा पांडे जातिवाद करने लगे तो कौन?
अच्छा, हेमा पांडे के हेमा पांडे के तमाम दर्शक एक सवाल कर रहे हैं जो आप तक नहीं पहुंच पा रहा है। हम चाह रहे हैं कि हम अपने माध्यम से आप तक पहुंचाएँ, उन तमाम जो भी आपके दर्शक जो देख रहे हैं, जो आपको चाहते हैं, खास तौर पे हेमा पांडे के उस क्वालिटी को चाहते हैं जिसके लिए हेमा पांडे, लोग यही कह रहे हैं कि कहीं तुम भूल तो नहीं जाओगी, यानी कि जिस जिस सभ्यता को आप लेके चली हैं, चूँकि समाज का डिमांड होता है, जो लोग भी आते हैं इस लाइन में ना, अच्छे गीत परोस के आते हैं, फिर डिमांड के अनुसार वो अपने रूप को, तमाम चीज़ों को भूल जाते हैं। जिस चीज़ के लिए वो जाने जाते हैं वो तमाम चीज़ों को भूल के फिर से अश्लीलता के राह पे अपने आप को लेके चल। तो हेमा पांडे से ये तमाम दर्शकों का सवाल है कि कहीं तुम भूल तो नहीं जाओगी।
नहीं नहीं, जो हमारी सं, जिस चीज़ से हमें पहचान मिला है उस चीज़ को हम कैसे भूल सकते हैं। उसी चीज़ से हेमा पांडे को पहचाना गया है। आज उसी चीज़ को लेके हम डिप्टी सीएम के सामने खड़ा होके गाए भी हैं। हाँ, तो ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। और कहीं ना कहीं माता रानी, माँ सरस्वती की कृपा हम पे थी कि आज हमारी पारंपरिक गीत बज गए और अभी भी बहुत सारे लोग सुन रहे हैं। और यही then है कि आज हमें यूएसए में भी प्रोग्राम मिला है। हाँ जी, दिसंबर में मेरे यहाँ यूएसए में भी प्रोग्राम है, तो हम लोग मेरी पूरी टीम के साथ यूएसए भी हम जा रहे हैं।
यूएसए में?
तो कहीं ना कहीं दर्शक का भी प्यार आशीर्वाद है, माता रानी महादेव सबकी कृपा है। और कहीं और फिर जो हमारी जो भोजपुरी विलुप्त हो रही थी तो वो चीज़ें सामने आई।
पारंपरिक, पारंपरिक, हाँ
पारंपरिक, हाँ, जो पारंपरिक था विलुप्त हो रही थी, जो चीज़ें आज लोग सुन रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। और सबसे ज़्यादा हमें मैसेज आता है, कॉल्स आते हैं, तो यही कॉल आते कि हेमा दीदी मेरी मम्मी आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है, हेमा दीदी मेरी दादी माँ आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है, चाहे हेमा जी मेरी सासू माँ आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है। हाँ, तो ये चीज़ें देख के बहुत अच्छा लगता है कि
बिल्कुल। आरा में भी तो डिप्टी मेयर आपकी बहुत बड़ी फैन आपके साथ गाना भी गा रही थी, जो पूर्व डिप्टी मेयर रह चुकी हैं, मालती देवी हैं।
हाँ। हाँ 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 जी जी बिल्कुल।
हाँ।
और फिर भी मैं एम एल ए मुन्ना चाचा जी हैं, मुन्ना यादव जी, उनके भी बेटी बेटी के एंगेजमेंट में मुझे जाना है।
हम्म।
तो ये सब आप लोग का प्यार आशीर्वाद है और ऐसे ही प्यार आशीर्वाद बनाए रखिएगा।
चलिए एक गीत, एक गीत हमारे दर्शकों को सुनाइए।
<clears throat> कि काई उनकर खैला ये पापा, काई रखल उधार, आके कारा करने बलु हरल ये पापा, साजन छेकले दुआर, अपनवा उनकर खैनी हो बेटी, फुलवा रखनी उधार, आ तोहरा करने बलु हरनी ये बेटी, आ साजन छेकले दुआर।
क्या बात है, बहुत सुंदर। तो आप हेमा पांडे को देख रहे हैं और सुन रहे हैं। हेमा पांडे लगातार पारंपरिक गीत गाकर और आप तमाम दर्शकों का दिल हमेशा से जीतने का काम की है। और इस वक्त <clears throat> चूँकि कहीं ना कहीं कुछ कुछ मामले चूँकि गायक या कलाकार जो भी होते हैं कहीं ना कहीं कार्यक्रम करते हैं तो कुछ ना कुछ मामला तो हो ही जाता है। अभी लगातार ये चर्चा का विषय बनी हुई है कि इतनी शालीन लड़की और एक ही बार इस तरह भयावह रूप पकड़ के क्रोध में कैसे आ गई, तो हमने सोचा कि थोड़ा सा हाँ
और ये मैं चाहती भी नहीं हूँ कि हमारे मंच पे कोई दूसरे कलाकार आए।
बिल्कुल।
हम जैसा भी गाते हैं, हम जो भी गाते हैं, अपना पारंपरिक गाते हैं। अगर आपको मंच लेना है उस दिन तो लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हम जब मंच से उतर जाते हैं फिर आपको जितना गाना है गाइए। दो, दो एक दो जगह मैं मंच शेयर की हूँ, लेकिन मुझे नहीं अब लगा कि मुझे मंच शेयर करना चाहिए, क्योंकि अगले का भी बिहेवियर मैं देखी और अपना भी जो देखें, कहीं ना कहीं मैं अपना शालीनता को खो रही थी मंच को शेयर करके। तो ये मैं नहीं चाहती हूँ कि अब मैं मंच शेयर करूँ। और जो भी हमारे प्रोग्राम में हमें बुलाना, अपने प्रोग्राम में बुलाना चाहते हैं, भाई दूसरे कलाकार को बुलाइए, लेकिन हमारे साथ में मंच शेयर नहीं करिए। ये हमारा बहुत बहुत हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है।
अच्छा, एक एक सवाल और जो आपके दर्शकों की तरफ से है, जो लोग आपको चाहते हैं उन लोगों की तरफ से एक सवाल और है कि हेमा पांडे शादी कब कर रही है?
हाँ है, शादी कब कर रहे हैं? शादी तो होती रहेंगी और फैमिली अपने नज़रअंदाज में है, अपना देख रहे हैं कहीं ना कहीं।
हाँ, नज़रअंदाज में है कि नज़र में रख लिए हैं?
नहीं नहीं नहीं, नज़रअंदाज करते हैं फैमिली हमारे, ठीक है, हाँ, लेकिन कहीं ना कहीं पापा मम्मी अपना छुपके से देखते भी हैं।
हाँ, मतलब अरेंज मैरिज करना है।
आ, अब हाँ, अरेंज मैरिज क्या तो क्या, लव मैरिज और अरेंज मैरिज में अंतर ही क्या है? मम्मी पापा
नहीं, अंतर तो बहुत है। लव मैरिज आपके पसंद से होगा, अरेंज मैरिज आपके पेरेंट्स पसंद करेंगे।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मम्मी पापा जहाँ भी हो तो सब मम्मी पापा के ऊपर। अब आप शादी ब्याह जो होगा आप लोग फिर दोबारा आइएगा इंटरव्यू लेने तो होगा।
अभी अभी कोई डिसाइड आपने नहीं किया है?
नहीं, अभी डिसाइड नहीं किए हैं, और जब होगी तब खुद अपने आप आप लोग पहुँच जाइएगा कि चलो भाई हेमा पांडे का पूड़ी खाने जाना है।
हाँ बिल्कुल, पूड़ी तो सब लोग, बहुत सारे लोग आपके पूड़ी के इंतज़ार कर रहे हैं कि कब हेमा पांडे की शादी होगी और हेमा पांडे का क्या प्लानिंग है इस तरह का।
हाँ।
तो अब इस तरह का कोई प्लानिंग आपने नहीं बनाया पेरेंट्स की तरफ से भी कुछ?
नहीं नहीं, ऐसा प्लानिंग नहीं है, और है भी तो मम्मी पापा को मैं बस इतना बोली हूँ कि पापा जी मम्मी जहाँ भी हमारी शादी हो, इस चीज़ को जो फैमिली अपनाएगा और जो हम जो गाते हैं, जो हमारी पर, पारंपरिक वो फ्रीडम होना चाहिए।
वो फ्रीडम होनी चाहिए,
और हमारे साथ जो भी मतलब हमारे हस्बैंड होंगे उनको ये सपोर्ट करना होगा। और जैसे हाँ, जैसे मैं आपको समझती हूँ वैसे आपको भी हमें समझना होगा, तभी मैं शादी करूँगी।
तभी हम शादी करेंगे। बिल्कुल।
और समय के साथ सब कुछ बदलता है और समय के साथ बदलना भी ज़रूरी है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप देख रहे थे हेमा पांडे हैं और बहुत ही।